मैं आजलाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा तो हमारी माता हो बेहनों बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का अक्रोस है अब समय की मांग है कि जिनको सजा हो होती है उसकी व्यापक चर्था हो ताकि ऐसा पांप करने वालों को भी दर पैदा हो कि पांप करने की साहलत यह होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है आज अनेक खेत्रों में आज हमारे रक्षा खेत्र में का हम दमखम देख रहे हैं देश के लिए लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती है और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा हमारी माता हो बेहनों बेटियों के प् प्रति देश का अक्रोश है जन समयने का अक्रोश है इस आक्रोश को मैं महसूस कर रहा हूं इसको देश को समाज को हमारी रवच्ज सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद्ध अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलातकार की ये महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौने में कहीं पड़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा होता कि ऐसा पांप करने वालों को भी दर पैदा हो कि ये पांप करने की हालत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है क डर पैदा करना बहुत जरूरी है